स्नान करती है, पीने का नहीं मिलता है, कपड़ा नहीं धोने पाते हैं।
प्यासा पक्षी कहे मुझे भी पिला दो नीर,
व्यवस्था नहीं हुआ तो पशु पंछी आदमी भी मर सकते हैं पानी के लिए।
सूखा प्यासा बिहार।
नमस्कार, स्वागत है आपका ख़बर बिहार में। आपके साथ मैं हूं अभिषेक कात्यायन। सूखा प्यासा बिहार, जी हां, ये हम यूं ही नहीं कह रहे। बिहार में भयंकर सूखे के आसार हैं। मई के आखिरी हफ्ते से ही पानी की किल्लत गहराने लगी है। एक तरफ आसमान से आग बरस रहा है, दूसरी तरफ इस प्रचंड गर्मी में जल संकट से जान सांसत में है। प्यास बुझाने के लिए राज्य के लोगों को भारी कष्ट उठाना पड़ रहा है। आगे के आसार और भी ज्यादा चिंतित करने वाले हैं।
आसमान से बरस रही आग, प्रचंड गर्मी में भयंकर जल संकट, पानी की किल्लत, प्यास की परेशानी। मई के आखिरी हफ्ते में आसमान से बरस रही आग ने लोगों को बेहाल कर दिया है। प्रचंड गर्मी के बीच लू के थपेड़ों ने देश के कई हिस्सों में लोगों की दुश्वारियां बढ़ा दी हैं। इस भीषण गर्मी में बिहार में भयंकर सूखे की आहट है। 12 से ज्यादा जिलों में सूखे ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया है। पानी की घोर किल्लत दिखने लगी है। धरती सूख गई है, तालाब कुएं सूख गए हैं। ग्राउंड वाटर लेवल नीचे जाने से चापाकल से पानी निकलना बंद है। पब्लिक प्यास से परेशान है। बिहार में सूखे के हालात कितने भीषण हैं, ज़ी बिहार झारखंड की टीम ने ग्राउंड जीरो पर हालात का जायजा लिया। ये तस्वीरें बिहार के सबसे गर्म जिले गया की हैं। पहाड़ी क्षेत्रों में आने वाले गांवों के ग्रामीण जल संकट की समस्या से सबसे अधिक प्रभावित हैं। जिले के फतेहपुर, टनकुप्पा, वजीरगंज, अतरी, इमामगंज, डुमरिया, बांके बाजार, बाराचट्टी, मोहनपुर जैसे पहाड़ी क्षेत्रों के गांव में पानी के लिए हाहाकार मचा है। लोगों को किसी तरह पीने का पानी उपलब्ध हो पा रहा है। जिले के शहरी क्षेत्रों में भी जलापूर्ति की बेहतर व्यवस्था नहीं होने की वजह से लोगों को भीषण जल संकट का सामना करना पड़ रहा है।
पानी नहीं आ रहा है भैया, यहाँ एकदम पानी लाते लाते परेशान है। बाले बच्चे तो पानी ला रहे हैं, पानी है नहीं तो नहा फीटे कोची से, खाना कोची से बना।
15 दिन एक महीने से इतना किल्लत हो गई कि टंकी में तो पानी गिरना बहुत मुश्किल है, चढ़वे नहीं करता। डायरेक्ट जहाँ घर में पानी जाता भी है, जहाँ चाबी लगा हुआ वहाँ भी पानी नहीं पहुँचा।
भीषण गर्मी शुरू होते ही कैमूर के पहाड़ी इलाकों के साथ साथ मैदानी इलाकों में भी पानी की जबरदस्त किल्लत शुरू हो गई है। पानी के लिए हाहाकार मचा है। लोगों के घरों में लगे और सरकारी चापाकल से पानी निकलना बंद है। कैमूर जिले के अधौरा प्रखंड के 108 गांव पहाड़ के ऊपर स्थित हैं। इन इलाकों में पानी की जबरदस्त किल्लत देखी जा रही है। ग्रामीण पानी के लिए कुएं और तालाब पर निर्भर है।
हमारे तरफ अधौरा पहाड़ पे पानी का बहुत कमी है। पानी जो कि वो पहले का जो कल है वो पानी अंदर जाने की वजह से पानी छोड़ दिया है।
पानी नहीं दे रहा है, छोड़ दिया
क्या बोलते हैं कि उसमें पानी के लिए बहुत परेशानी है।
पानी की किल्लत ने बक्सर के लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। गर्मी के रूप में आसमान से आफत बरस रही है तो पानी की किल्लत ने आग में घी डालने जैसा काम किया है। भीषण गर्मी में पेयजल की समस्या है तो चापाकलों ने तो पानी से मानो जैसे रिश्ता ही तोड़ लिया हो। चापाकल पानी निकालने के बजाय लोगों का पसीना निकाल रहे हैं। खेतों में पानी नहीं होने से किसान अगली फसल उगाने के लिए आसमान में टकटकी लगाए बैठे हैं।
पानी मिलते नइखे आ सब परेशान बा। गोरू माल फेड़ रुख सब सूख रहल बा। एकरा से दिक्कत बा। केहू अइबो ना कइल कि हमने का दिक्कत बा का नइखे परेशानी।
बक्सर में 5 टीम बनाई गई है, प्रतिदिन 8 या 10 चापाकल बन रहे हैं। जहाँ कंप्लेन वो भी या स्टाफ को भी मालूम होता है, चाहे हम लोग का भी फ़ोन नंबर दिया हुआ है, JESDO scrutineer दूरभाष केंद्र का भी दिया हुआ है, जो सूचना मिल रही है उसके अनुसार बनाया जाए। अभी तक प्रॉब्लम उस तरह की।
ये तस्वीरें लखीसराय जिले के सूर्यगढ़ा प्रखंड के बसुहार गांव की हैं, जहां के लोग पानी के लिए रात 2 बजे से ही गांव के एकमात्र कुएं पर जमा हो जाते हैं। स्थिति ऐसी हो जाती है कि लोग पानी लेने के लिए मारपीट तक भी उतारू हो जाते हैं। गांव में पानी के लिए हाहाकार मचा है। भूजल स्तर नीचे चले जाने से जंगली और पहाड़ी क्षेत्र और सुदूर देहाती क्षेत्र के गांव के अधिकांश चापाकल और कुएं सूख गए हैं। इस कारण लोगों को प्यास बुझाने के लिए इधर उधर भटकना पड़ रहा है। Bureau report, Zee Media.
एक ओर सूखा सबकी प्राण सुखाने को बेताब है, दूसरी तरफ सियासत का अपना राग है, जहां सरकार की ओर से बार बार सूखा संकट का सामना करने की पूरी तैयारी के दावे किए जा रहे हैं। वहीं विपक्ष का आरोप है कि सरकार लोगों की प्यास बुझाने में असफल साबित हो रही है, यानी जल संकट पर भी सियासत जारी है।
जल संकट पर सियासी गर्मी, पानी की किल्लत पर पॉलिटिक्स, नल का जल पर विपक्ष पूछे सवाल।
बिहार में भयानक सूखे की आशंका के मद्देनजर सरकारी कवायद जारी है। अधिकारी मुस्तैद हैं। सुखाड़ की आशंका को लेकर मुख्य सचिव ने 7 निश्चय के तहत हर घर नल का जल योजना में तेजी लाने के लिए सभी जिलों में डीएम को निर्देश दिए हैं। दावा किया जा रहा है कि सरकार अपने संसाधनों के बूते हर स्थिति से निपटने में सक्षम है।
चिंता न करें, राज्य सरकार वहां गंभीर है। पीछे भी धान के फसल में हमने लगभग पूरे बिहार को सूखाग्रस्त किया है। सरकार वहां की संवेदनशील है, कोई कसौटी नहीं छोड़ेगी।
जो रिपोर्ट आएगी उसके आधार पर कोई भी क्षेत्र बिहार का सूखाग्रस्त है, वहाँ के लोग लाभ न ले पाए ऐसा नहीं होगा, कुछ छूट भी गए होंगे उनको भी समाहित किया जाएगा।
चुनाव समाप्त हो चुके हैं, अब सब आचार संहिताएं वगैरह समाप्त हो चुकी हैं, लिहाजा बिहार सरकार का सबसे पहला ध्यान इसी पर होगा और हम आपके चैनल के माध्यम से सभी क्षेत्रवासियों को आश्वस्त करते हैं कि इसका निराकरण भी किया जाएगा और सहायता भी दी जाएगी।
एक ओर सत्ता पक्ष की ओर से सूखे के संकट से निपटने के दावे किए जा रहे हैं, वहीं विपक्ष को इस वादे पर एतबार नहीं है। विपक्ष ने आरोप लगाया है कि सरकार लोगों को पानी मुहैया कराने में फेल है। सवाल हर घर नल का जल योजना पर उठाए जा रहे हैं।
पूरे बिहार में कहीं भी पानी की व्यवस्था नहीं है, चाहे वह जो है जिस इलाके में चल जाइए, हमारे इलाके में चल जाइए, तो हम तो अपने इलाके के बारे में गहराई से हम जान रहे हैं कि मेरे यहाँ एक मंझवे गांव है, नबीनगर गांव है, चुआ पंचायत है, बुकार पंचायत है, जहाँ की पानी का जो है कुव्यवस्था है, त्राहिमाम है।
जहाँ कठिनाई हो रही है गर्मी के कारण, तपिश के कारण, जहाँ पानी के वाटर लेवल भागे हैं, सरकार उस पर नज़र रख रही है, उसका इंतजाम कर रही है। और आने वाले कमिंग डेज में जो योजनाएं हैं हम लोगों की सरकार के, जो नल से जल, उसको पूरा भी कर देंगे। और अभी तत्काल उसके लिए सरकार एक्शन में है और काम कर रही है।
पब्लिक प्यासी है, जल संकट गहरा है, सूखे की आहट है और पानी की किल्लत के मद्देनजर सरकार ने अधिकारियों को पानी के संकट दूर करने के निर्देश दिए हैं। नल का जल योजना को तीव्र गति से पूरा करने का आदेश दिया गया है। Bureau report, Zee Media.
सूखे के हालात से निपटने के लिए आपदा प्रबंधन विभाग पूरी रणनीति तैयार कर चुका है। बिहार सरकार के निवर्तमान आपदा प्रबंधन मंत्री और मधेपुरा सांसद दिनेश चंद्र यादव ने कहा है कि सूखे के हालात से निपटने के लिए राज्य सरकार ने कमर कस ली है और पीएचडी समेत कई अन्य विभागों को भी सक्रिय कर दिया गया है।
माननीय मुख्यमंत्री जी, अब तो आचार संहिता भी खत्म हुआ, नहीं भी खत्म होता तो उसके लिए तैयारी चल रही है। आप देखते हैं कि पूरे देश में, अब दिल्ली में ही आए हैं हम लोग, किस तरह से टेम्परेचर इसका बढ़ रहा है, तो जितना संभव हो सकेगा माननीय मुख्यमंत्री जी करेंगे। अब तो हम लोकसभा के सदस्य हो गए, आज या कल हम इस्तीफा भी दे देंगे इन विभागों से, क्योंकि दिल्ली में रहना है तो दोनों काम एक साथ नहीं चलेगा। और उसके लिए व्यवस्था तो पहले की गई, अब भी जो आवश्यकता होगी मुख्यमंत्री जी इसको जरूर कराएंगे।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने खरीफ महाअभियान की शुरुआत की है। मुख्यमंत्री सचिवालय के संवाद से सीएम नीतीश कुमार ने 76 रथों को रवाना किया, जो हर जिले में प्रखंड, पंचायत और गांवों में जाएगा, जिसके जरिए बीज और कीटनाशक रियायती दर पर किसानों को मुहैया कराए जाएंगे। इसके साथ ही सरकार की ओर से किसानों को लेकर चलाई जा रही योजनाओं के बारे में भी जानकारी दी जाएगी। महाअभियान की शुरुआत के मौके पर डिप्टी सीएम Sushil कुमार मोदी और कृषि मंत्री प्रेम कुमार भी मौजूद रहे। कृषि मंत्री ने कहा कि किसानों की मदद को लेकर सरकार पूरी तरह से कृत संकल्पित है। उन्होंने कहा कि अगर इस बार भी सामान्य बारिश नहीं होती है तो किसानों को मदद दी जाएगी।
वैसे पिछले बार आपने देखा जा करके कि जो मानसून गड़बड़ा गया था और समय से मतलब बारिश नहीं हुई और आवश्यकता से कम बारिश हुई थी, तो हम लोगों ने 14 लाख किसानों को 925 करोड़ का अनुदान दिया था, कृषि इनपुट सब्सिडी देने का काम किया था। ऐसी परिस्थिति बनती है जैसा कि देख रहे ग्लोबल वार्मिंग के कारण बारिश का कम होना, समय पर नहीं होना जाकर के, तो उसकी तैयारी कृषि विभाग कर रही है और निश्चित तौर पर ऐसी परिस्थिति उत्पन्न यदि होती है राज्य के अंदर में, उसका मुकाबला किया जाए।
लोकसभा चुनाव में भारी पराजय पर मंथन के लिए आरजेडी को 2 दिवसीय समीक्षा बैठक के पहले दिन पार्टी के उम्मीदवारों से हार के कारणों पर चर्चा की गई। बैठक में चुनाव के दौरान तेजस्वी यादव के प्रयासों की पार्टी ने तारीफ की। बैठक में साफ हुआ कि तेजस्वी यादव नेता प्रतिपक्ष के पद पर बने रहेंगे और 2020 के विधानसभा चुनाव में भी वही पार्टी का नेतृत्व करेंगे। पहले दिन की बैठक के बाद पार्टी नेता जगदानंद सिंह ने कहा कि महागठबंधन के लिए षड्यंत्र हुआ है और इस षड्यंत्र का खुलासा करने के लिए कमेटी बनाई जाएगी जो पूरे मामले की जांच करेगी।
ये जो नतीजा आया है, हम सब उस नतीजे को जनादेश नहीं मानते हैं। यह एक षड्यंत्र के द्वारा प्राप्त किया हुआ लोगों का जो बहुमत है, हम उसे जनादेश नहीं मानते हैं। जिन लोगों की सभाओं में लोगों की उपस्थिति नहीं होती थी, जिन लोगों के चेहरे गिरे हुए थे, जिन लोगों का पूरे चुनाव के दौरान कहीं कहीं उत्साह नहीं था, महागठबंधन हर मोर्चे पर आगे बढ़ करके ये लड़ाई को लड़ रहा था, लेकिन जो परिणाम आया उस परिणाम को हम लोग एक षड्यंत्र का परिणाम मानते हैं।
पूरा महागठबंधन एकजुट है। राष्ट्रीय जनता दल श्री तेजस्वी प्रसाद यादव के नेतृत्व में एकजुट है और जो कमेटी बनी है, अभी जो परिणाम हुआ है उसका माइक्रो लेवल एनालिसिस करने के लिए श्री जगदानंद सिंह की अध्यक्षता में एक कमेटी बनी है। उस कमेटी के दूसरे सदस्य हैं श्री अब्दुल बारी सिद्दीकी और तीसरे सदस्य हमारे प्रधान महासचिव श्री आलोक मेहता जी हैं।
एक तरफ जहां हार के बाद आरजेडी उसकी समीक्षा कर रही है, वहीं तेज प्रताप यादव ने तेजस्वी के नाम एक चिट्ठी लिखकर राजनीतिक हलचल तेज कर दी है। चिट्ठी के जरिए तेज प्रताप ने तेजस्वी को नसीहत दी है। तेज प्रताप ने चिट्ठी में लिखा है कि हार की जिम्मेदारी उन्हें लेनी चाहिए जिन्होंने टिकट बांटे और जिन्होंने चुनाव लड़ा। बार बार इर्द गिर्द रहने वालों से सावधान रहने को बोला। जो भी बोला पार्टी हित में बोला, लेकिन मेरी एक न सुनी गई। अपराधी प्रवृत्ति और परिवार तोड़ने वालों के खिलाफ आवाज उठाई। अच्छे कर्मठ ईमानदार उम्मीदवारों को टिकट देने की मांग की। इसके अलावा तेज प्रताप ने लिखा है कि बड़े भाई होने के नाते आपसे अपील करता हूं कि 2020 चुनाव में अच्छे कैंडिडेट को टिकट दें।
हमने तेजस्वी जी को किसी कारणवश मैं मीटिंग में सम्मिलित नहीं हो पाया, तो हमने तेजस्वी भाई को अर्जुन, अपने प्रिय अर्जुन को लेटर लिख करके वहाँ भेजने का हमने काम किया कि हार जीत लगी रहती है, और उसमें हमने स्लोगन भी डालने का काम किया है। तो हार जीत जो लगी रहती है उस पर बहुत सारे ये जो स्थिति होता है, कोई इधर भागता है, कोई पार्टी छोड़ के भागता है, कोई इस्तीफा देने की बात करता है। तो हम कहेंगे ये सब चीज़ करने से हम आगे की लड़ाई को नहीं जीत सकते हैं। हम अपने आप को जब मान लीजिए कि घर में जब पूरी तरीके से दुश्मन घुस गया है तो हमको उसको कैसे उखाड़ करके फेंकना है, कैसे उस पर अब फोकस करना चाहिए। अब हमको पूरे बिहार में घूमना चाहिए, ना ही इन लोगों को लेकर के कोई उसका टांग खींचने का काम कर रहा है, कोई उसका टांग खींचने का काम कर रहा है। आगे का जो लड़ाई है वो गंभीर लड़ाई हो चुका है पूरे तरीके से।
अब बाबूजी अगर आपके रहते तो ये स्थिति नहीं रहती है, जीरो तो नहीं होता।
नहीं, पिताजी रहते, देखिए पिताजी का जलवा कुछ और है, पिताजी का जो जलवा है कुछ और है। हम दोषी किसी को नहीं बोल रहे हैं, हम दोषी तेजस्वी को भी नहीं मानते हैं।
देखिए, आप कहते हैं अर्जुन, लेकिन आपके अर्जुन अभी बहुत ही मुश्किल समय से गुजर रहे हैं, क्योंकि पार्टी के लोग तो सवाल उठा ही रहे हैं। जो गठबंधन में कांग्रेस थे उन लोग भी, सदानंद सिंह हो, कादरी हो, या आपके पार्टी के महेश्वर यादव है, ये लोग भी सवाल उठा रहे हैं कि इनको इस्तीफा दे देना चाहिए।
काहे के लिए इस्तीफा दे देना चाहिए? जिसको तेजस्वी का नेतृत्व पसंद नहीं आया है वो पार्टी छोड़ के जा सकता है। जिसको तेजस्वी का नेतृत्व पसंद नहीं वो पार्टी छोड़ के जाए। और तेजस्वी के साथ ये बड़ा भाई कृष्ण रूपी, मैं उसके साथ हूं।
विधानसभा में आप दोनों मिलकर
मैं एकदम एकदम खुली चुनौती के साथ तमाम लोगों को, तेजस्वी का जिसको नेतृत्व पसंद नहीं है वो पार्टी छोड़ के जा सकता है, चाहे वो महागठबंधन हो या राजद पार्टी हो। मैं तेजस्वी का हमेशा साथ दूंगा, आजीवन उसका साथ देने का काम करूंगा।
गठबंधन के लोग
जो उसके ऊपर प्रहार होगा सबसे पहले तेज प्रताप यादव आगे बढ़ करके प्रहार को सहने का काम करेगा।
गठबंधन।
वहीं आरजेडी के वरिष्ठ नेता और पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवंश प्रसाद सिंह ने कहा है कि लालू यादव की गैर मौजूदगी पार्टी को खली है। उनके जेल से बाहर नहीं आने से आरजेडी को नुकसान हुआ है। रघुवंश प्रसाद सिंह ने साफ कहा कि आरजेडी में बड़े नेतृत्व परिवर्तन की जरूरत है।
लेते थे अपनी पार्टी को, और लालू नहीं है तो कैसे हार गई पार्टी।
हाँ भाई, तो ये तो प्रत्यक्ष हो गया जो नहीं है और उनका योजना सरकार की सफल हो गई कि किसी हिसाब से उझरा करके लालू जी को जेल में रखो, जे गड़बड़ा जाए लोग, ठीक है हम लोग गड़बड़ा गए।
यानी कि लालू जी जिस तरह नेतृत्व करते थे उस तरह एक बड़ा नेतृत्व आरजेडी में जरूरत है।
है अब जेल में है तो गड़बड़ा गया हम लोग का।
तो बड़ा नेतृत्व जरूरत है ना आरजेडी में।
कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी के इस्तीफे की पेशकश को लालू यादव ने आत्मघाती बताया है। सजायाफ्ता लालू यादव ने ट्वीट किया और कहा कि विपक्ष का लक्ष्य बीजेपी को हराना था, लेकिन इसमें सफलता नहीं मिली। लालू यादव ने कहा कि एक चुनाव के परिणाम से देश की सच्चाई नहीं बदल सकती है। दरअसल लोकसभा चुनाव में हार की जिम्मेदारी लेते हुए राहुल गांधी ने अध्यक्ष पद से इस्तीफे की पेशकश की थी। कांग्रेस में लोकसभा चुनाव को लेकर मंथन का दौर जारी है। बिहार कांग्रेस कमेटी से पहले महिला कांग्रेस कमेटी ने हार की समीक्षा के लिए बैठक बुलाई। समीक्षा बैठक में महिला कांग्रेस की कई नेताओं ने महागठबंधन की नीति और नियत पर सवाल खड़े कर दिए।
गठबंधन जरूर हुआ, लेकिन आपस में कभी तालमेल बने ही नहीं। हर लोग वही वाली बात होती है, अच्छे अच्छे हथियार खरीद लिए, तैयार हो गए कि घर के चारों तरफ कर दिए, लेकिन मालूम नहीं है कि वो हथियार चलाएगा कौन, कैसे चलेगा, इसकी हमने कोई तैयारी नहीं की।
सारी मुस्लिम महिला या जितनी महिलाएं रोज़ा रख रख के धूप में परेशान होकर हम लोग हर घर घर में गए हैं, दुआ मांगा है, कुरान पढ़ा, नमाज पढ़ा कि किसी तरह से व तइज्जो मनतसाओ व तजिल्लो मनतसाओ, अल्लाह इज्जत देने वाला है। लेकिन अल्लाह ताला को क्या मंजूर था जो हम लोग अभी यहाँ तक पहुँच गए।
तो शायद उस सीट बंटवारे में कुछ वो नहीं हो सका सही से, जो सही से सिलेक्शन होना चाहिए था, सीट में कैंडिडेट का चुनाव होना चाहिए था, वो चीज़ नहीं हो सकी।
एनडीए के सहयोगी लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष रामविलास पासवान एलजेपी की तरफ से केंद्र सरकार में मंत्री बनेंगे। इस बात का फैसला पार्टी के संसदीय बोर्ड की बैठक में हुआ है। इससे पहले खबर थी कि इस बार केंद्र में मंत्री रामविलास पासवान के बेटे चिराग पासवान बन सकते हैं, लेकिन अब चिराग पासवान को संसदीय दल का अध्यक्ष बनाने का फैसला किया गया है। दिल्ली में एलजेपी पार्लियामेंट्री बोर्ड की बैठक हुई। बैठक में चिराग पासवान को पार्टी के संसदीय दल का नेता चुना गया, जबकि महबूब अली कैसर संसदीय दल के उपनेता होंगे। इसके अलावा बोर्ड में फैसला हुआ कि एलजेपी कोटे से रामविलास पासवान ही केंद्र सरकार में मंत्री बनेंगे।
पार्लियामेंट्री बोर्ड की बैठक की अध्यक्षता चिराग पासवान ने की। बैठक में एलजेपी सांसद रामचंद्र पासवान, पशुपति पारस, महबूब अली कैसर, वीणा देवी, सूरज भान और अब्दुल खालिक मौजूद रहे। पार्टी ने संसदीय दल के महासचिव की जिम्मेदारी पशुपति पारस को दी है, जबकि सचिव की जिम्मेदारी वीणा देवी और चंदन कुमार को मिली है।
पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ही केंद्रीय मंत्रिमंडल में पार्टी का प्रतिनिधित्व करेंगे। ये सर्वसहमति से ये प्रस्ताव यहाँ से पारित किया गया। हैविंग सेड that, मैं पुनः रिपीट करता हूँ कि पूरी तरीके से प्रधानमंत्री जी के अधिकार क्षेत्र वाली बात है कि हम अपने मंत्रिमंडल में किसको शामिल करें, बट पार्टी की तरफ से जो नाम जाएगा वो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय रामविलास पासवान जी का जाएगा।
पूरे देश में विपक्ष का सफाया हो गया, आपस में उन लोगों को तू तू मैं मैं हो रहा। और बिहार तो सबसे पहला नंबर है जो कि एनडीए नेतृत्व में इतना बढ़ चढ़ करके हिस्सा लिया और बिहार की जनता को मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ।
जीत में एनडीए जो मैं गठबंधन में मैं हूँ, आदरणीय रामविलास पासवान जी, चिराग पासवान जी मुझ पर विश्वास किए, मुझे उम्मीदवार बनाए वैशाली लोकसभा के।
और गठबंधन के जितने नेता हैं, प्रधानमंत्री मोदी जी हैं, अमित शाह जी हैं, भाई नीतीश कुमार जी बिहार के मुख्यमंत्री हैं, रामविलास पासवान जी हैं, इनको हम बधाई और धन्यवाद देते हैं।
जिम्मेदारी तो जिम्मेदारी है और जब नेता हाउस में नहीं रहे तो वो जिम्मेदारी मेरे ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और इसके लिए हम पार्टी को धन्यवाद देते हैं।
बिहार विधान परिषद की 2 सीटों के लिए बीजेपी और जेडीयू के उम्मीदवारों ने नामांकन किया। बीजेपी के राधा मोहन शर्मा और जेडीयू के संजय झा ने अपना नामांकन दाखिल किया। नामांकन करने के बाद संजय झा ने सीएम नीतीश कुमार का आभार जताया और कहा कि वो उत्तर बिहार के मुद्दे को गंभीरता से उठाएंगे। नामांकन के दौरान पर्यटन मंत्री प्रमोद कुमार, शिक्षा मंत्री कृष्णनंदन वर्मा, खनन मंत्री विनोद कुमार सिंह और पीएचईडी मंत्री विनोद नारायण झा मौजूद रहे। 7 जून को विधान परिषद की 2 सीटों के लिए वोट डाले जाएंगे।
आज शायद लास्ट डेट है और शाम तक अगर कोई नामांकन नहीं होता है तो उसके बाद स्क्रूटनी के बाद अनाउंस कर देंगे। और खास करके हम लोगों को मौका मिला है, निश्चित रूप से मैं नीतीश कुमार का जो विजन है, जो काम है, जो 13 साल में बिहार को बदले हैं और पहली बार एक बहुत बड़ा मौका मिला है कि केंद्र में भी और बिहार में सरकार है।
मेरी तो पहली प्राथमिकता जो थी पहले संगठन कार्य को आगे बढ़ाने का, वो सब पहली प्राथमिकता मेरी रहेगी। दूसरा कार्य है जो जनता की जो जिम्मेवारी तय किया है पार्टी, उस जिम्मेवारी को बखूबी आम जनता के जो समस्या है उसको लेके विधान परिषद के मैं अपनी आवाज़ को बुलंद करूंगा। पार्टी के।
और इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बने रहिए ज़ी बिहार झारखंड के साथ। नमस्कार।